हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है? तो भाई पिछले 2 दिनों से Tim Hortons in Pakistan, in fact Tim Hortons in Lahore जो है वो आपका जो है talk of the town बना हुआ है आपका। हर न्यूज़ चैनल पे, हर फेसबुक पे, व्हाट्सएप ग्रुप पे, इंस्टाग्राम पे जो स्टोरी है वो क्या है, Tim Hortons की opening day sale, it's record breaking sale since its inception. तो यानी कि वो क्या कहते हैं उर्दू में, ज़बान ज़द आम जो है वो Tim Hortons के नाम हुई हुई है। तो भाई इसमें ऐसा मुझे समझ में नहीं आया, इसमें ऐसा है क्या। पहले तो मैं जो कुछ चंद फैक्ट्स हैं रिगार्डिंग Tim Hortons उसके बारे में आपको बता दूं। So Tim Hortons is like a Canadian coffee shop which is famous coffee shop here, और ये एक बजट फ्रेंडली आपकी कॉफ़ी शॉप है। यहाँ पर हर इनकम लेवल, चाहे वो लो इनकम हो हाई इनकम हो, हर बंदा जो है वो यहाँ पर जा रहा होता है। The basic reasoning is उसका footprint. This is the only coffee shop I would say in Canada that you can find everywhere in Canada. Either you go north, south, east, west, anywhere in Canada you will find this coffee shop everywhere. एक रीजनिंग इसकी ये है। सेकंड इसकी जो रीजनिंग है वो ये है कि ये बजट फ्रेंडली है। $50 अराउंड पाकिस्तानी, इसको मैं कन्वर्ट करूँ अगर मैं, तो 300 रुपये के अंदर आपको एक कॉफ़ी, आपको यहाँ पर एक रेगुलर कॉफ़ी जो है स्मॉल साइज़ वो मिल जाता है आपको। और थर्ड इसकी जो रीजनिंग है वो ये है कि it's kind of it's not just a coffee shop, it's like a public place जहाँ पर बच्चे जो स्टूडेंट्स होते हैं आपके, मेनली वो जाते हैं अपना लैपटॉप लेके और उनको जहाँ पढ़ना होता है, कोई मीटिंग्स करनी होती हैं या कोई अपने काम करने होते हैं, क्योंकि वाईफाई इनेबल्ड यहाँ पर होता है, तो लोग यहाँ पर जाके अपनी जो मीटिंग्स वगैरह हैं या जो अपनी इस किस्म की गेट टुगेदर हैं वो भी अपनी कंडक्ट करते हैं। तो ये है इसकी पीछे इसकी एक स्टोरी जो Tim Hortons यहाँ पर है। अब रही बात ये जो क्योंकि pakistan में आया है और लोग यहाँ क्यों जा रहे हैं, इतना क्यों यहाँ पर रश हो गया है, और भाई इसमें ऐसा प्रॉब्लम क्या है? इसको आप इस तरीके से देखो, बजाय इसके कि हम ये कहें भाई इसकी वजह से तो IMF नहीं आना, और भाई IMF नहीं आएगा और वो आपको कहेगा कि इनके पास ऑलरेडी बहुत ज़्यादा पैसा इनके पास है, तो भाई अगर IMF नहीं आता है तो ये तो और भी अच्छा है। अव्वल तो इससे IMF का कोई लेना देना ही नहीं है दूर दूर तक, और अगर IMF नहीं भी आता तो आपके लिए अच्छा है। जो हमारे पास जो एक्सटर्नल डेट्स है हमारा, उनका बोझ हमारे पे हम पे कम होगा। जो प्राइसेस एनर्जी की जो बढ़ रही हैं, इन पर जो कंडीशनल प्राइसेस हैं जो उन्होंने बढ़ानी है अभी, वो नहीं बढ़ेंगी आपकी। जो गैस प्राइसेस हैं आपकी वो इंक्रीज़ होनी है, वो आपकी नहीं होंगी अगर नहीं आता तो। लेकिन उसको IMF से इसका कोई लेना देना नहीं है। मैं देख रहा हूँ कि जितने भी जो एक्टर एक्ट्रेस हैं वो भी इसमें कूद गए हैं इसके अंदर कि भाई जो है वो Canadian visa के लिए एक रिक्वायरमेंट होगी, टॉन्ट कर रहे हैं उनको। भाई अगर वो लोग वहाँ पर गए हैं, एंजॉयमेंट कर रहे हैं या तो उनको करने दो उनको, इसमें that's not a big deal right. अगर वो वहाँ जा रहे हैं, इसका जो पॉजिटिव एस्पेक्ट है वो क्या है, ये देखकर कि जो दूसरी ब्रांड्स यहाँ पर हैं कि pakistan में एक ब्रांड को इतना ज़्यादा अप्रिसिएशन मिला है, उसका first day opening sale उसकी हुई है, बाकी ब्रांड्स भी यहाँ पर आएंगी। स्टारबक्स है, पीट्स कैफ़े जो कि US में लाइक Tim Hortons की तरह वहाँ पर ऑपरेट करता है, तो वो हो सकता है कि वो न्यू फीचर वहाँ पर आए। उससे होगा क्या, उससे जॉब क्रिएट्स होंगी आपकी मार्केट में, उससे जो है आपकी economy आपकी बेहतर होगी आपकी, और that's a positive aspect. Obviously कनाडा में तो ये एक टू गो चेन है फॉर सबके लिए, हर कोई यहाँ जा रहा होता है। pakistan में ऑब्वियसली 300 की कॉफ़ी जो है वो शायद हर कोई नहीं पी पाएगा इनफैक्ट, क्योंकि इनकम डिस्पैरिटी pakistan में ज़्यादा है यहाँ के मुकाबले में। तो इसको, लेकिन इस चीज़ को इससे टाई करना है कि बाकी जो फैक्टर्स हैं वो इससे अफेक्ट होंगे, that's I think that's not fair. तो इसको यहीं तक रखें इसको। तो भाई स्टोरी का लुबे लुबाब ये है कि जो लोग वहाँ चले गए या जो लोग जाना चाहते हैं उनको वहाँ जाने दें। So let them live their life, let them enjoy, उन पर लान तान ना करें, ये अच्छी बात है। जो आपको एंजॉयमेंट के मौके हैं वो कम ही आपको मिलते हैं आपको, तो जो ज़्यादातर लोग हैं वो रेस्टोरेंट्स जाके ही और इन जगहों पे जाके ही थोड़ा एंजॉय करते हैं, तो उनको एंजॉय करने दें उनको, और आप भी खुश रहें, उनको भी खुश रहने दें। मेरा अपना मानना ये है कि एक फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट pakistan में आई है और ऐसी बहुत लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिले और pakistan की economy जो है वो थोड़ी बेहतर हो, तो I think that's a positive sign. So हर चीज़ के देखने के ऑब्वियसली दो रुख होते हैं। So instead of looking the half glass empty, you can look the half glass full as well. So I think that's all for today. अस्सलाम वालेकुम।